Hello friends and welcome to exam tips. आज का question of the day SSC CPO 2024 का पूछा गया बेहतरीन क्वेश्चन है। चलिए शुरू करते हैं। मिठाई में एक तिहाई चीनी है, यदि चीनी की कीमत अब पिछली कीमत की सात बटे छः है तो मिठाई की लागत में प्रभावी प्रतिशत वृद्धि क्या है? ये कोई मिठाई है जिसमें चीनी हो गई और कुछ और मात्रा इसके अलावा दूसरी है जो खोया होया मान लिया हमने, ठीक है। चीनी अगर एक है, खोया दो हो गई, टोटल वन थर्ड, ठीक है, चीनी हो गई। यहाँ पे जो हमारा रेट था चीनी का वो था मतलब सेवन बाई सिक्स हो रहा है, यानी कि मैंने मान लिया कि हमने पहले सिक्स था, अब सेवन हो गया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसको भी सिक्स में ही बना लेते हैं चीनी को सिक्स, और इसको टोल कर लेते हैं, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि हम ये समझ लेते हैं कि पहले सिक्स ग्राम जो सिक्स किलोग्राम जो चीनी थी वो छः रुपये में आ रही थी, यानी कि एक, एक रुपये की वृद्धि हो गई, ठीक है, उसके रेट में, यानी कि छः किलोग्राम की जगह हमने क्या है कि अब सात किलोग्राम यूज करने लगे, या फिर रेट महंगा हो गया, फिर क्वांटिटी महंगी कर दी। तो वही हमारा प्रभावी लागत वृद्धि हमसे पूछ रहा है यहाँ पे, तो एक की वृद्धि हो रही, टोटल हमारी जो पहले कॉस्ट क्या थी अठारह थी इंटू हंड्रेड, तो हमारा यहाँ से परसेंटेज निकल आएगा सौ बटे एटीन परसेंट। उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, ऑप्शन भी बिल्कुल सही हो जाएगा। धन्यवाद।